हेलो फ्रेंड्स, मैं study91 चैनल से नितिन गुप्ता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है ये हम शुरू करेंगे इन्वायरमेंट और Ecology के ऊपर, ठीक है। और ये हमारा पार्ट वन है, पहला सेक्शन है और बहुत डिटेल से पूरे इन्वायरमेंट को कवर करेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि, अ, वीक में आप लोगों को दो बार इसकी क्लास दे पाऊँ, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इन्वायरमेंट और इकोसिस्टम के बारे में, यानी पर्यावरण और पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों कि ये जो इन्वायरमेंट वर्ड है, इन्वायरमेंट जो शब्द है, ये कहाँ से आया। तो यह शब्द आया है फ्रेंच भाषा से, फ्रेंच भाषा से लिया गया शब्द है। और फ्रेंच भाषा में डिक्टो यह शब्द नहीं था, यह शब्द इन्वीरोन के नाम से जाना जाता था, इन्वायरमेंट, ठीक ना। और इसमें आगे क्या लग गया है, मेंट लग गया है, तो इन्वायरमेंट। तो इन्वायरमेंट का मतलब क्या होता है, जो आसपास का जो घेरा है वही क्या कहलाता है, इन्वायरमेंट कहलाता है, ठीक है। तो आसपास का घेरा इन्वायरमेंट कहलाता है और आगे चल के वर्ड बन गया इन्वायरमेंट, ठीक है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि समस्त भौतिक और जैविक जितने भी तत्व हैं, चाहे वो भौतिक तत्व हों चाहे वो जैविक तत्व हों, इन तत्वों को पर्यावरण का अंग माना जाता है। जैविक तत्वों की बात करेंगे तो जो भी है, जैसे जल है, स्थल है, वायु है, जीव है, इन सारे तत्वों को मिलाकर हम भौतिक या जैविक तत्वों का निर्माण होता है, ठीक है। आइए, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो पारिस्थितिकी तंत्र है, इस शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले किसने किया, जो इकोसिस्टम है इसका इस्तेमाल सबसे पहले किसने किया। तो इकोसिस्टम वर्ड जो था ये सबसे पहले बोला था जर्मनी के एक वैज्ञानिक ने, जिनका नाम था एजी टांसले। खूब एग्जाम में पूछता है, आपको ही पता होगा, अगर आपने पेपर दिया है तो ये क्वेश्चन आपसे मिला होगा ज़रूर से कि पारिस्थितिकी तंत्र, दोस्तों याद रखिएगा मैं इकोसिस्टम की बात कर रहा हूँ, पारिस्थितिकी तंत्र की बात कर रहा हूँ। इसका सबसे पहले जो नाम लिया था वो किसने लिया था, एजी टांसले ने 1935 में, ठीक है। आगे अगर आपसे पूछना है कि अगर खाली पारिस्थितिकी या Ecology ये वर्ड मिल रहा है पारिस्थितिकी, तो इसको लिया था किसने, तो ये भी जर्मनी के रहने वाले थे, लेकिन इनका नाम था अर्नेस्ट व्हीकल, ठीक है। इन्होंने 1869 में लिया था और 1869 में दोस्तों हमारे यहाँ महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था 2 अक्टूबर के दिन, ठीक है। तो आप ऐसे कोरिलेट करके याद कर लीजिए। तो पारिस्थितिकी वर्ड सबसे पहले बना और पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो बाद में बना है। जो तंत्र है वो क्या है, बाद में आया है। जो सिस्टम है वो कब आया है, वो बाद में आया है। और जो नॉर्मली पारिस्थितिकी जो Ecology हम लोग देखते हैं वो पहले आया है। तो अर्नेस्ट व्हीकल, ठीक है ना, 1869 में Ecology शब्द का प्रयोग किए हैं और एजी टांसले बाद में 1935 में इकोसिस्टम का। इसके अलावा कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछ देता है कि पर्यावरण शिक्षा का पिता किसे कहा जाता है, पर्यावरण शिक्षा का पिता किसे कहा जाता है, तो पैट्रिक गेडीज को। किसको बोला जाता है, पैट्रिक गेडीज को बोला जाता है। पारिस्थितिकी पिरामिड का जनक किसे कहा जाता है, तो चार्ल्स एल्टन को कहा जाता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन खूब पूछ चुका है, आगे आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पुट कर सकता है, ठीक है।
आइए कुछ और बात कर लेते हैं पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में, इकोसिस्टम के बारे में। क्या होता है इकोसिस्टम, कैसे आप समझेंगे कि इकोसिस्टम क्या चीज़ होता है? तो पारिस्थितिकी तंत्र की रचना जैविक और अजैविक घटकों से होती है। चलिए मान लीजिए किसी बहाने अगर आपने रट भी लिया कि जैविक और अजैविक घटकों को मिला करके पारिस्थितिकी तंत्र बनता है, तो ये कैसे पता चलेगा कि जैविक घटक क्या होते हैं और अजैविक घटक क्या होते हैं? तो बहुत सिंपल है दोस्तों, जो जैविक घटक हैं जैसे जो पेड़ पौधे जो हमें दिख रहे हैं, जीव जंतु हैं, मनुष्य हैं, जो अपघटक हैं बैक्टीरियाज, ठीक है ना, यहाँ पे हम वायरस की बात नहीं करेंगे, हम बैक्टीरिया की बात करेंगे, और जो परजीवी हैं, ये सब क्या कहलाते हैं, जैविक घटक कहलाते हैं। और अगर अजैविक घटक की बात करते हैं तो जैसे ऊर्जा, ठीक है, यानी जो हम देख नहीं सकते हैं, जो साइंस ने जनरेट किया है ऊर्जा। पहले तो लोगों को नहीं, नहीं पता थी ना कि ऊर्जा क्या चीज़ होती है, बाद में जब खोज हुआ तो पता चला एनर्जी क्या है, गुरुत्वाकर्षण क्या है, तापमान, उष्मा, जल, मृदा, वायु, वर्षण, गैसें, ये सब बात की चीज़ें आई हैं, ठीक है। तो जो हम नॉर्मली देख लेते हैं, छू लेते हैं, वो सब जैविक घटक, और ये सारे क्या हो गए, अजैविक घटक, ठीक है। और जो भी वायुमंडल में विद्यमान रासायनिक पदार्थ हैं उन्हें हम अजैविक पदार्थ कहते हैं, जैसे जल, ओ टू हो गया, ऑक्सीजन, सी ओ टू हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, या जो भी खनिज वगैरह हैं, जो भी रासायनिक पदार्थ हैं वो क्या कहलाएंगे, अजैविक घटक, ठीक है। रासायनिक पदार्थों को अजैविक घटक करेंगे। और जैसे कार्बोहाइड्रेट है जो शरीर के लिए हमारे ज़रूरी होती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गया, वसा हो गया, प्रोटीन हो गया, विटामिन हो गया, ये सब जैव पदार्थ में आते हैं, ठीक है। तो ये कुछ तरीके आप याद रखिए, आपसे एग्जाम में हो सकता है पूछ दे कौन सा जैविक घटक है, कौन सा अजैविक घटक है, ठीक है। आइए, तो इन्हीं दोनों को मिलाकर, यानी जैविक घटकों और अजैविक घटकों को मिलाकर पारिस्थितिकी तंत्र की रचना होती है। तो ओवरऑल हम बोल दें कि पृथ्वी पर जो कुछ भी है यही तो इकोसिस्टम है भाई। अच्छा आप ही बताओ, ये जो मैंने नीचे बताया ये, ठीक है, पेड़ पौधे, जीव जंतु, मनुष्य, अपघटक, परजीवी, इधर ये सारी चीज़ें हो गए, इनको अगर सारा, सारा कुछ मिला दोगे और इधर का जो हमारा जैविक पदार्थ अजैविक पदार्थ था, तो फिर बचता क्या है? यानी जो हमारी पृथ्वी है यही क्या है, एक इकोसिस्टम है। अब मंगल ग्रह पे तो कोई इकोसिस्टम होगा नहीं, शुक्र ग्रह पे या कोई किसी अदर प्लेनेट पे तो इकोसिस्टम होगा नहीं, हमारा ही प्लेनेट ऐसा है जहाँ पे इकोसिस्टम है। तो ये जो कुछ भी आपको दिख रहा है ये सब इकोसिस्टम ही है, ठीक है। बशर्ते हमें ध्यान देना है जैविक घटक और अजैविक घटकों के बारे में। आइए, अगर इकोलॉजी जो वर्ड मिला था जिसका अर्नेस्ट विकल ने इस्तेमाल किया था, तो उसमें उन्होंने क्या बताया था? उसमें उन्होंने बताया था कि जीवमंडल में विभिन्न प्रकार के जीव, प्राणी या वनस्पति आपस में भौतिक पर्यावरण के साथ अनुक्रिया करते हैं। कहने का मतलब क्या है, यही चीज़ बता रहा है दोस्तों जो इन्होंने टांसले साहब ने बताया, वही चीज़ ये भी बताया ना। देखिए जो जीवमंडल है ना, जीवमंडल का क्या होता है, जहाँ पे जीव रहते हैं वो जीवमंडल है। तो जीवमंडल में जो विभिन्न प्रकार के जीव हैं, चाहे वो प्राणी हो चाहे वो वनस्पति हो, क्योंकि वनस्पतियों को भी जीव माना गया है, वो भी अपना खाना बनाते हैं, उनका भी श्वसन होता है, ठीक है, सब कुछ होता है, तो उनको भी जीव माना गया। तो जो भी जीव हैं ये आपस में भौतिक पर्यावरण के साथ एक अनुक्रिया करते हैं, एक क्रिया करते हैं, एक एक चेन में बंधे होते हैं, ठीक है ना। तो यही क्या है, पारिस्थितिकी है, यही क्या है, इकोलॉजी है, ठीक है। आगे आइए और थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं।
अगर हम बात करते हैं जैविक घटकों की, तो जैविक घटके घटकों को दो प्रमुख वर्गों में बांटा गया है, पहला उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता, ठीक है। पहला उत्पादक या प्रोड्यूसर, तो वे जीव जो भौतिक पर्यावरण से अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं स्वपोषी जीव कहते हैं। आपने एट नाइन या सेवन एट में पढ़ा होगा स्वपोषी जीव और परपोषी जीव। तो स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बना लें, अब परपोषी जो दूसरे के ऊपर निर्भर रहें, ठीक है, तो वही स्वपोषी जीव है। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, उत्पादक कहते हैं। जैसे हरे पेड़ पौधे सब क्या हैं, प्रोड्यूसर कहलाते हैं, ठीक है। और यही आगे चल के जो ऐसे जीव जो इनका उपभोग करते हैं वही क्या कहलाएंगे, उपभोक्ता कहलाएंगे। जैसे गाय है तो इसी पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधों को खाएगी, बकरी है, हाथी है, खरगोश है, यानी सारे के सारे वेजिटेरियन वाले, ठीक है ना। जो भी शाकाहारी जीव हैं वो सब के सब क्या कहलाएंगे, ये प्राथमिक उपभोक्ता हैं। और इसके अलावा द्वितीयक उपभोक्ता भी होते हैं, ठीक है ना। जैसे द्वितीयक उत्पादक भी होते हैं परपोषी जीव जो डिपेंड हो दूसरे पे, तो उसी तरह से द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं, जैसे जो मांसाहारी जीव हैं, जैसे शेर हो गया, पक्षी हो गया, बाघ, गैंडा, भालू, लोमड़ी, ये सब होते हैं। तो ये प्राथमिक उपभोक्ता के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। वो इन लोगों, वो गाय को खाते हैं, बकरी को खा जाएंगे, ठीक है। तो वो प्राथमिक उपभोक्ता जो भी हैं उनके ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। और इसी तरह एक तृतीयक उपभोक्ता होता है, ऐसे जीव जो प्राथमिक और द्वितीयक दोनों उपभोक्ताओं को अपना आहार बनाते हैं वो कहलाते हैं। ऐसे उपभोक्ता को हम लोग तो सर्वाग्राही बोलते हैं, ठीक है ना। तो सर्वाग्राही को ओमनी वर्सेस बोलेंगे, ओमनी वर्सेस, ठीक है ना। ये देखेंगे जैसे मानव हो गया, कुत्ता हो गया, कुत्ता दोनों चीज़ खाता है, बिल्ली हो गया वो भी दोनों चीज़ें खाती हैं, तो ये क्या हो गए, सर्वाहारी उपभोक्ता, ठीक है। आइए अब बात कर लेते हैं अपघटक की। ये अपघटक क्या होता है? तो अपघटक दोस्तों बैक्टीरियाज को बोलते हैं, जीवाणु को बोलते हैं, ठीक है ना। जीवाणु करता क्या है, जीवाणु या कवक तथा कोई भी सूक्ष्म जीव इसमें शामिल होते हैं जो कार्बनिक पदार्थों का अपघटन करके पुनर्चक्रण में सहायता प्रदान करता है। जैसे मान लीजिए कोई किसी जीव की डेथ हो गई, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए कभी गाय की डेथ हो जाती है या फिर कुत्तों की डेथ हो जाती है, तो लोग ले जाके इसे खेतों में फेंक देते हैं। तो वहाँ क्या करते हैं, जो जीवाणु होते हैं ना वो इसे खाना अपघटन करना शुरू करते हैं। कुछ समय बाद आप जाएंगे तो सिर्फ उनकी हड्डियाँ बचेंगी, कुछ समय और बाद जाएंगे तो हड्डियाँ भी गल के मिट्टी में मिल जाएंगी। तो ये क्या होता है, वो जीवाणुओं के द्वारा अपघटन कर लिया जाता है, पुनर्चक्रण कर लिया जाता है और फिर से वो क्या हो जाते हैं, इसी मिट्टी में समा जाते हैं। तो इन्हें विघटनकर्ता भी कहते हैं और इसमें जीवाणु और फफूंद इत्यादि ये सब आते हैं, ठीक है। आइए कुछ चीज़ें और देखते हैं इसके बारे में, थोड़ी सी चीज़ें। अब बात करते हैं फूड चेन के बारे में कि भोजन श्रृंखला क्या होता है या फूड चेन क्या होता है। तो किसी विशिष्ट पारिस्थितिकी तंत्र में, हमने बताया तंत्र को किसने दिया था, तो एजी टांसले ने 1935 में दिया था। जब भी कहीं आपको मिला करे तो आप बातें किया करिए क्वेश्चन से, अपने आप चीज़ें याद हो जाएंगी। किसी विशिष्ट पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत विभिन्न अवयवों के मध्य संबंधों के सुनिश्चित क्रम को भोजन श्रृंखला कहा जाता है। पता नहीं क्या क्या लिख दिया, ठीक है ना, इतने स्टाइल में, ठीक है। तो देखिए समझाता हूँ ग्राफ के माध्यम से, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए फूड चेन को सबसे पहले दिया था चार्ल्स एल्टन ने 1937 में, ठीक ना। चार्ल्स एल्टन ने क्या बताया कि चार्ल्स एल्टन ने बताया कि ये मान लीजिए एक सूर्य है, ठीक है, सूर्य की प्रकाश की सहायता से जो पौधे होते हैं, हरे पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया से।
फिर क्या होते हैं, इसी पौधों को ऊपर प्राथमिक उपभोक्ता, भाई ये प्रथम उत्पादक हो गए, प्राथमिक उत्पादक, इन्हीं के ऊपर द्वितीय उपभोक्ता क्या होते हैं, डिपेंड होते हैं, और इनके ऊपर फिर प्रथम उपभोक्ता डिपेंड होते हैं, इसके ऊपर द्वितीय उपभोक्ता डिपेंड होते हैं। जब इन सारे उपभोक्ताओं की मृत्यु हो जाती है, यानी जीव जंतुओं की जब मृत्यु हो जाती है, तो बैक्टीरिया के सहायता से इनका अपघटन होता है। फिर अपघटन होने के बाद ये वायुमंडल में विलीन हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक चक्र बन रहा है, ठीक है ना। इसी चक्र को क्या बोलते हैं, फूड साइकिल बोलते हैं। इसी चक्र को क्या बोलते हैं, फूड साइकिल बोलते हैं। तो देखिए फिर से देखते हैं क्या कर रहा है। तो किसी विशिष्ट पारिस्थितिकी तंत्र में, यानी किसी विशिष्ट इकोसिस्टम के अंतर्गत विभिन्न अवयवों के मध्य, ये सब एक अवयव, एक अवयव हो गया, एक अवयव हो गया, एक अवयव हो गया, तो विभिन्न अवयवों के मध्य सुनिश्चित क्रम को, एक निश्चित क्रम है ना कि ठीक है, ये ये क्या करेंगे, इसकी प्रकाश की सहायता से भोजन बनाएंगे, ये इनको खाएंगे, ये इनको खाएंगे, इन, अब इसके बाद मृत्यु हो जाएगी, ये अपघटन का काम करेंगे और विलीन हो जाएगा। तो एक सुनिश्चित क्रम है इसका। उस क्रम को जैसे अगर मैं बैक्टीरिया के यहाँ रख दूँ तो नहीं रख सकता, ठीक है, हर चीज़ का एक क्रम होता है। तो सुनिश्चित क्रम को फूड चेन या भोजन श्रृंखला कहा जाता है। भोजन श्रृंखला की बात करेंगे तो भोजन श्रृंखला जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। एक परभक्षी भोजन श्रृंखला, ठीक है ना, जिसको प्रेडेटर फूड चेन बोलते हैं। दूसरा है दोस्तों परजीवी भोजन श्रृंखला, जिसको पैरासिटिक फूड चेन बोलते हैं। तीसरा मृतजीवी भोजन श्रृंखला, जिसको सैप्रोफाइटिक फूड चेन बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर हम आगे चलेंगे, आगे के मैं वीडियोस में इसके बारे में और डिटेल से बताऊंगा, ठीक है, कि ये सारी चीज़ें क्या होते हैं। पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में थोड़ी सी बातें देख लेते हैं। तो देखिए पिरामिड का जो प्लेटफॉर्म लेवल है ना, सबसे नीचे का लेवल है, ये हरे पेड़ पौधों का है। इसके ऊपर जो है क्या होता है, सरकारी शाकाहारी जंतु होते हैं, उसके ऊपर मांसाहारी, फिर सर्वाहारी, इस तरह से उसके ऊपर अपघटक, ठीक है ना। ये पूरे के पूरे जो तत्व होते हैं यही मिला के क्या बनाते हैं, जैव मंडल बनाते हैं, ठीक है। और इस पिरामिड, पारिस्थितिकी जो पिरामिड था, इसको सबसे पहले किसने बताया था, तो पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में चार्ल्स एल्टन ने बताया था, और चार्ल्स एल्टन ने ही फूड चेन के बारे में भी बताया। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो आप प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि और नए नए वीडियो को आप देख पाएँ, जान पाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आपने हमें अपना कीमती समय दिया।